आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ सेयर करने वाला हूँ Amazon.com वेबसाइट की रियालिटी को इसके बारे में बताया जाता है कि ये Amazon, Flipkart, PayPal, Paytium इस तरीके की वेबसाइटों से लिंक्ड है इसी भरूसी पर जो है हमारे एक नए सबस्क्राइबर ने अपने पैसे को इन्वेस्ट कर दिया था और लगबग सर सथ हजार रुपे का एमाउंट जो है उनका फ्रोजन एमाउंट में सो किया जा रहा है एवी लेवल में 4800 किया जा रहा है और फ्रोजन में 67000 और यहां अबर वो अपने पैसे को आप विड्रॉल नहीं कर पा रहे हैं यानि कि उनके साथ स्कैम हो चुका है और यह स्कैम कहीं आपके साथ नहीं हो इसलिए मैं इस वीडियो को बना करके आप लोग को आवेर करने वाला हूँ Amazon.com की अगर बात की जाए तो आप देख सकते हो इसका इंटरफेस कुछ इस तरीके का है जहां पर Amazon Flipkart और नीचे में आप देख सकते हो आप प्रोजन में देख सकते हो 67000 रुपीज सो हो रहा है और नीचे स्क्रॉल करने पर यहां पर कुछ पार्टनर्स के नाम सो हो रहे है पेपल पेटियम इस तरीके की और भी वेबसाइट है फिलिपकार्ट Amazon वगेरा भी लिंक्ड है ऐसा बताया जाएगा और यह वेबसाइट वाले एक और तरीके से लोगों के साथ स्कैम करना आप सीख शुके हैं और तरीका क्या है जानते हैं आप लोग मैं आपको बताता हूँ आप यहाँ पर देख सकते हो Amazon लिखा हुआ है और जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं हम रिडेक्ट हो जा रहे हैं Amazon की official webpage पर अब इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि website जो Amazon इंटर है यह linked है Amazon से ऐसा बिल्कुल भी नहीं है लेकिन यह scammers यहीं कहेंगे कि website linked है इसलिए ऐसा हो रहा है नहीं भाई आप जिससे नॉर्मली अपने phone में Amazon.com खोलोगे Amazon.in खोलोगे जो भी तो उस तरीके से इस वेब पेज पर इसको fit कर दिया गया है जैसी कोई आइकन पर click करेगा वो direct हो जाएगा उस वेब पेज पर इस तरीके का formula इस्तिमाल किया गया है बिल्कुल easy सा जिससे कि आपको लगता है कि website सायद linked है लेकिन हकीकत में यहां कुछ औरी बात थी इसके अलावा जो है यहां पर recharge page में 200 रुपे से लेकर के maximum एक लाग तक यह लोग आपस रिचार्ज करवा सकते हैं अब सुरवाती टैम में आपको जो withdrawal मिलता है भाई वो भी इसलिए नहीं मिलता है कि यह website वाले यह नहीं कि Amazon वाले अपने घर से दे रहे हैं बलकि हकीकत तो यह होता है कि आपके जैसे नजाने कितने लोग इसमें per day join होंगे और उन लोगों के पास भी जो है इसी तरीके से टास्क वागेरा सो होता रहता है जिसे कि आपके पास होता है आपके पास भी जो है यह लोग कुसी की banking information share करते है कि इस पर recharge करिए और उसके बाद हमें screenshot share कीजिए ऐसा ही होता है जैसे आप recharge करते हो screenshot share करते हो तो starting में जो minimum amounts का जो recharge होता है वो आप ही की तरह और बंदे का account का होगा आप recharge करोगे तो उस बंदे को पैसा मिल जाएगा बढ़ा चरहा करके तो उसको जो है खुसी मिल जाएगी कि भाई withdrawal मिल गया और इसे तरीके से कोई और बंदा जो है रिचार्ज करेगा तो आपको पैसे मिल जाएगे और आप खुस हो जाओगे कि withdrawal मिल गया अब होता यह है कि जैसी starting में आपको withdrawal मिल जाता है आपको trust हो जाता है इन लोगों पर और इनकी website पर और आप जो है अपने पैसे लगाने लगते हो इनके task को complete करने के चकर में और ये scammers क्या करते हैं कि उस समय जो है आपको इस तरीके की bank account की detail ना दे करके अपना bank account की detail देन में ताकि आपको सो किया जाए कि website में आपके पैसे हैं commission को add करके लेकिन हकीकत में website में सिर्फ numbers सो किया जा रहा है हकीकत में पैसा वहाँ पर है ही नहीं यही बात आपको समझना है इसलिए आप लोग withdrawal नहीं कर पाती हो बस यही चीज़े हो रही है और इसकी website जो है Amazon से linked भी नहीं है अगर आप Amazon के customer के नमर पर call करोगे और उनसे पूछोगे amazon.com के बारे में तो वो हसेंगे और बोलेंगे कि भाई इस तरके की website से हमारा website जो है बिल्कुल भी linked नहीं है I hope आप लोग मेरी बात समझ चुके होंगे और आप अपने पैसे नहीं लगाएंगे otherwise भाई इन draw मिल जाएगा 18% 20% tax मांगा जाएगा आपसे और इनकी बात में अगर आप फिर भी आगये तो फिर भी आपके साथ scam ही होना है जब भी आप पैसा भेज रहे हो आप ये समझ लो कि आपके साथ हो इस scam हो रहा है अब अगर आपने पैसे को अल्डेडी investment कर दिया है तो ऐसे मे जो है आपको और अपने पैसे को invest नहीं करके बलकि आपको जो है समय रत ही cyber complain करना चाहिए cybercrime.gov.in पर जा करके या फिर 1930 नमबर को dial करके इसके अलवा जो है आपको अपने payment app यान की Google पे फोन पे पे ATM उनसे बात करना चाहिए और उनसे भी request करना चाहिए या फिर अपने bank स request करना चाहिए कि सरी जो transaction मैंने किया था इसमें मेरे साथ जो है fraud हो गया है इस transaction amount को reverse करवा दीजिए इन scammers की बातों में मताना ऐसे comments भी आपको देखने को मिल सकता है ये खुद scammers होते हैं या आपके पैसे आपको वापस नहीं दिला सकते हैं बलकि पैसे ले लेंगे और आ अगर आप मेरे साथ share करना चाहते हो किसी भी online scam की जानकारियों को तो आप share कर सकते हो मेरा Instagram आईडिया और मेरा email आईडिया आपको मिलेगा मेरे हर एक वीडियो के description में आप चेक कर लेना और चैनल पर आप पहली बार आए हैं सबस्क्राइब कर लीजिए ना क्योंकि यहां अबर हमेसा आपको इसी तरीके की awareness की जानकारिया वीडियो के मादि हमसे मिलता रहेगा चलिए मिलता हूं next awareness वीडियो में thank you so much